Hi friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आपको बताऊंगी हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने देश की तीसरी वंदे भारत ट्रेन का उद्घाटन कर दिया है। मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी क्या रूट है, क्या टाइमिंग है, क्या किराया है और क्या सुविधाएं हैं। सारा कुछ मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने गांधीनगर-मुंबई वंदे भारत एक्सप्रेस को गांधीनगर स्टेशन पर हरी झंडी दिखाकर रवाना किया और वहां से कालूपुर रेलवे स्टेशन तक इस ट्रेन में सफर भी किया। पीएम मोदी ने गांधीनगर से मुंबई के लिए Vande Bharat semi high speed train को रवाना किया। यह ट्रेन का उन्नत वर्जन है जो देश के दो प्रमुख शहरों को जोड़ता है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने वंदे भारत एक्सप्रेस 2.0 के ट्रेन के डब्बों का निरीक्षण किया और ऑन बोर्ड सुविधाओं का भी जायजा लिया। पीएम मोदी जी ने वंदे भारत एक्सप्रेस 2.0 के लोकोमोटिव इंजन के कंट्रोल सेंटर का भी निरीक्षण किया। भारत में इससे पहले नई दिल्ली और वाराणसी के बीच और नई दिल्ली और श्री माता वैष्णो देवी कटरा के बीच वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन किया जा रहा है। वंदे भारत एक्सप्रेस 2.0 कई बेहतरीन और विमान जैसी यात्रा का अनुभव कराता है। यह उन्नत अत्याधुनिक सुरक्षा सुविधाओं से लैस है, जिसमें स्वदेशी रूप से विकसित ट्रेन टक्कर रोधी प्रणाली कवच को शामिल किया गया है। यह ट्रेन जीरो से 100 किलोमीटर प्रति घंटे की गति केवल बावन सेकंड में हासिल कर लेती है और इसकी अधिकतम गति 180 किलोमीटर प्रति घंटे तक की है। वंदे भारत एक्सप्रेस 2.0 का भार तीन सौ बयानवे टन होगा, जो पिछले संस्करण में 430 टन था। इसमें वाईफाई कंटेंट ऑन डिमांड की सुविधा भी है। प्रत्येक कोच 32 स्क्रीन पर यात्री सूचना प्रदान करेगा, जो पिछले संस्करण में 24 था। पिचहत्तर वंदे भारत ट्रेनों और मालगाड़ियों का निर्माण। वंदे भारत ट्रेनों का निर्माण भारत सरकार की मेड इन इंडिया पहल के तहत पेरवूर चेन्नई में इंटीग्रल कोच फैक्ट्री आईसीएफ द्वारा डिजाइन और निर्मित किया जाता है। चेन्नई स्थित इंटीग्रल कोच फैक्ट्री आईसीएफ भारतीय स्वतंत्रता के पिचहत्तर वर्षों को यादगार बनाने के लिए 2022-2023 में पिचहत्तर वंदे भारत ट्रेनों और मालगाड़ियों का निर्माण करेगी। वंदे भारत में सफर करने के लिए आपको चेयर कार का किराया खान पान सहित इतने रुपए देने होंगे। मुंबई सेंट्रल से सूरत नौ सौ पचास रुपये देने होंगे। मुंबई सेंट्रल से बड़ोदरा बारह सौ तीस रुपये देने होंगे। मुंबई सेंट्रल से अहमदाबाद तेरह सौ रुपये देने होंगे और एग्जीक्यूटिव क्लास के लिए किराया खान पान सहित के लिए आपको इतने रुपए देने होंगे। मुंबई सेंट्रल से सूरत सोलह सौ पैंसठ रुपये देने होंगे। मुंबई सेंट्रल से बड़ोदरा इक्कीस सौ नब्बे रुपये देने होंगे। मुंबई सेंट्रल से अहमदाबाद पच्चीस सौ पाँच रुपये देने होंगे। वंदे भारत ट्रेन की टाइमिंग। वंदे भारत एक्सप्रेस मुंबई सेंट्रल से सुबह छः बज के दस मिनट बजे प्रस्थान करेगी और दोपहर बारह बज के तीस मिनट बजे गांधीनगर राजधानी पहुंचेगी। ट्रेन सूरत से सुबह आठ बज के पचास मिनट बजे, बड़ोदरा से दस बज के बीस मिनट बजे और अहमदाबाद से ग्यारह बज के पैंतीस मिनट बजे रुकेगी। वापसी की बात करें तो वापसी में वंदे भारत एक्सप्रेस गांधीनगर राजधानी से दोपहर दो बज के पाँच मिनट बजे प्रस्थान करेगी और रात आठ बज के पैंतीस मिनट बजे मुंबई सेंट्रल पहुंचेगी। ये अहमदाबाद रेलवे स्टेशन पर दोपहर दो बज के चालीस मिनट बजे, बड़ोदरा में शाम चार बजे और सूरत में शाम पाँच बज के चालीस मिनट बजे रुकेगी। बता दें कि गांधीनगर अहमदाबाद मुंबई वंदे भारत एक्सप्रेस सप्ताह में छः दिन सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार को चलेगी। गांधीनगर कैपिटल से मुंबई सेंट्रल के बीच चलने वाले इस वंदे भारत एक्सप्रेस में 16 कोच होंगे। वंदे भारत एक सेमी हाई स्पीड ट्रेन है या सेल्फ प्रोपेल्ड इंजन वाली ट्रेन है। इसमें अलग इंजन नहीं है। इसमें स्वचालित दरवाजे और वातानुकूलित चेयर कार कोच और घूमने वाली कुर्सी है जो 180 डिग्री तक घूम सकती है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये मेड इन इंडिया ट्रेन है। इसकी अधिकतम रफ्तार 180 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकती है। साथ ही ये 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार को बावन सेकंड में हासिल कर सकती है। इसे टक्कर रोकने वाली कवच तकनीक से लैस किया गया है। वहीं ट्रेन में दिव्यांगों के लिए विशेष टॉयलेट की व्यवस्था की गई है। फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि मैं आपके लिए और भी ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो लेकर आती रहूँ। Thank you.